नमस्कार श्रद्धालुओं, स्वागत है आपका हमारे चैनल Lion the spiritual secret में। मैं साध्वी करुणा आज इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ कि रंगों का आपके जीवन में क्या महत्व होता है और आप रंगों से अपना जीवन कैसे बदल सकते हैं इसके बारे में। श्रद्धालुओं, वीडियो शुरू करने से पहले मेरा आप सभी से निवेदन है कि आप हमारे चैनल को सबस्क्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और साथ ही वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर करें। तो श्रद्धालुओं, आइए वीडियो शुरू करते हैं और जानते हैं रंगों से अपना जीवन कैसे बदलें इसके बारे में। आज के समय में रंगों का हमारे जीवन पर अधिक प्रभाव देखने को मिलता है। हम जो भी रंग इस्तेमाल करते हैं वह बहुत ही महत्वपूर्ण होता है, लेकिन हम नहीं जानते कि हमारे जीवन में यह रंग कितने महत्वपूर्ण होते हैं। जब हम रंगों के बारे में पढ़ते हैं तब दो चीज़ें अवश्य पढ़ते हैं, राशिफल में कौन सा रंग महत्व रखता है और इस चीज़ का क्या हमारे जीवन पर असर पड़ता है और लकी नंबर कौन सा है इसके बारे में। यहाँ हम जीवन में रंगों के महत्व के बारे में जानेंगे। वैसे दुनिया में सबसे ज़्यादा प्रयोग होने वाला रंग पीला है। जिस भी व्यक्ति की शादी में रुकावट आती है, उम्र निकलती जा रही है लेकिन शादी नहीं हो रही, तो वह व्यक्ति पीला रंग बृहस्पतिवार को प्रयोग करना शुरू कर दे तो उसको फ़ायदा अवश्य ही पहुंचता है। किसी भी पूजा पाठ या फिर अन्य तरीके की पूजा विधि कार्यक्रमों में पीला रंग बहुत ही ज़्यादा उपयोग किया जाता है। साथ ही अगर बृहस्पतिवार को पीले रंग का कपड़ा पहना जाता है, पीले रंग का टीका लगाया जाता है, पीले रंग का खाना खाया जाता है और अधिकतर सभी कार्य पीले रंग के किए जाते हैं तो विवाह के संयोग बनने लगते हैं। हमारे शरीर और दिमाग की एक खासियत है, शरीर हमेशा भागना चाहता है लेकिन दिमाग उसको सुरक्षित ढंग से रोके रखता है। हफ्ते में सात दिन होते हैं, सातों दिन किसी न किसी ग्रह को व्यक्त करते हैं। हफ्ते का पहला दिन है रविवार। हफ्ते में पहला दिन है इसलिए यह नंबर एक को दर्शाता है। सूरज का रंग, रंग लाल नहीं होता लेकिन लालिमा में होता है, अर्थात हल्का पीला रंग या ऑरेंज नारंगी होता है। तो आप हल्का पीला या नारंगी या लाल रंग पहन सकते हैं रविवार के दिन। मान लीजिए कि आपका लकी नंबर एक है लेकिन वह इफ़ेक्टिव नहीं है, मतलब वह एक्टिव नहीं है। अगर इफ़ेक्ट नहीं कर रहा तो वो एक्टिवेट नहीं है, आपको उसके रिजल्ट नहीं मिल रहे, तो आप इसमें से किसी एक रंग को रविवार के दिन पहनेंगे तो आपका लकी नंबर एक्टिवेट हो जाएगा।
अब सवाल यह है कि कपड़ा डालना कहाँ है, मतलब शरीर के कई भाग होते हैं, किस अंग पर कपड़ा डालना है। हमें हमारे शरीर पर मुख्य रूप से छः जगह पर कपड़ा प्रयोग होता है, कभी-कभी सात जगह भी होता है। दो अंग वस्त्र, दो बाहर के वस्त्र हो गए, एक जोड़ी मोजे, एक रुमाल या एक मफलर और एक सर पर टोपी या पगड़ी। पूर्णतः सात जगह वस्त्र का प्रयोग किया जाता है। लेकिन शरीर के जिस भाग का हिस्सा बाहर की जगह उपयोग हो रहा है वह ज़्यादा और उम्दा परिणाम देने वाला होता है। दूसरा दिन है चंद्रमा का, मतलब सोमवार का। इसका नंबर दो होता है। अगर आप जल्दी इमोशनल हो जाते हैं, विचार अच्छे नहीं आते, नकारात्मक सोचने लगते हैं, तो आप सफ़ेद कपड़ा इस दिन पर धारण करें। अब तीसरा दिन है मंगलवार, मतलब नंबर तीन, तो आप लाल रंग मंगलवार को पहन सकते हैं। कभी-कभी नहीं पहन सकते तो आप लाल रंग का टीका लगा लीजिए। अगर आप अपने माथे पर टीका नहीं लगा सकते तो सर में शिखा के स्थान पर लगा लीजिए, इससे आपको साहस प्राप्त होगा। चौथा दिन होता है बुधवार, इसका नंबर पाँच है। अगर आपका लकी नंबर पाँच है तो वह रिज़ल्ट देना चाहिए, लेकिन कई ऐसी परिस्थितियाँ होती हैं जिनमें वह रिज़ल्ट नहीं दे रहा है, तो अपने शरीर पर किसी भी रूप में हरे रंग का कपड़ा पहन लीजिए। यह आपके बोलने की क्षमता को बढ़ाएगा और आपको अच्छा वक्ता बनाएगा। अगला दिन है बृहस्पतिवार। विस्तार बुद्धि का देवता होता है बृहस्पतिवार। बिल्कुल पीला रंग यदि आप गुरुवार को डालते हैं तो यह धीरे-धीरे इसका अद्भुत प्रभाव आपको देखने के लिए मिलेगा। इसके बाद आता है शुक्रवार। शुक्रवार में हम कई रंगों का प्रयोग कर सकते हैं। सफ़ेद रंग, थोड़ा नीला, रिफाइंड कपड़ा जिसकी क्रीज बनी हो, जो हल्की हल्की चमक दे रहा हो, कपड़ों पर क्रीज बटन, कपड़ों पर सिल्क बटन या सिल्क का कपड़ा आदि प्रयोग कर सकते हैं। इसके बाद आता है शनिवार। शनिवार के दिन आप काला कपड़ा धारण कर सकते हैं। अगर शनिवार के दिन आप काला कपड़ा धारण करते हैं तो यह आपको अच्छे परिणाम देता है। यह जो शनिवार का दिन है यह महत्वपूर्ण होता है। इस दिन शनिदेव की पूजा का भी बेहद महत्वपूर्ण दिन होता है। इसलिए लोग शनिवार को शनि मंदिर में या पीपल के पेड़ पर तेल चढ़ाते हैं और वहाँ पर दीपक लगाते हैं। तो शनिवार के दिन आप काला कपड़ा पहन सकते हैं या आप किसी भी डार्क कलर का कपड़ा पहन सकते हैं। यह आपको शुभ फल देता है। यह हो गया सात दिन के सात नंबर और सात रंग के कपड़े। आपको इस प्रकार से रंगों का प्रयोग करना है। हर दिन के अनुसार आपको अलग रंग का प्रयोग करना है। आपको ऐसा लग रहा होगा कि क्या पता यह जो उपाय हैं यह कार्य करेंगे कि नहीं करेंगे। आप इन उपाय को करके देखिए, हर दिन इसी अनुसार कपड़े को बदल के देखिए, आपको इसका फल अवश्य ही प्राप्त होगा। आपकी जो भी परेशानियां आ रही हैं वह सब दूर हो जाएंगी। यह रंगों का जो कॉम्बिनेशन होता है यह बहुत महत्वपूर्ण होता है। दिनों के अनुसार अगर आप कपड़ों के रंग चूज़ करते हैं या आप कपड़ों को चुनते हैं तो आपको इससे बहुत ही अधिक फ़ायदा प्राप्त होता है। तो आप इस प्रकार से कपड़ों का प्रयोग करें। शनिवार के दिन भी आप सिल्क का कपड़ा पहन सकते हैं, लेकिन रंगों का ध्यान रखिए। आप कपड़ों में किसी भी प्रकार का कपड़ा लीजिए, कॉटन ले लीजिए, सूती कपड़ा ले लीजिए या सूती मिक्स कपड़ा ले लीजिए, किसी भी कलर, किसी भी आप प्रकार का कपड़ा लें, लेकिन रंगों का ध्यान रखें। रंग बहुत महत्वपूर्ण होते हैं। मुझे आशा है कि यह जानकारी आपको पसंद आई होगी। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सबस्क्राइब करें, बेल बटन को दबाएं जिससे नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। इस जानकारी को अपने मित्रों के साथ शेयर करें, वीडियो को लाइक करें और वीडियो पर कमेंट करें। धन्यवाद।